कि रीयलमी के Δिवाइस में आपने देखा होगा ज़ो स्टेटेस बार में बैटरिक आईकॉंस देखने को मिल जाता है उसके में आपको कुछ कस्टमेशन पर कुछ चेंजस देखने को मिलें कुछ डिवाइसज में जैसे कि आपको horizontal या फिर vertical जो battery का icon pack है वो देखने को मिल जाता है या फिर circular shape में जो loop shape होता है वो देखने को मिल जाता है तो इसको आपको किस तरह के से enable करना है या फिर आप इसको enable भी कर सकते हो कहाँ पर setting होगे रहा है यहीं मैं आपको बतने वालो इस वीडियो में वीडियो को आपको start send तक देखना है अगर वीडियो अच्छे लगए तो like कर सकते हो चैनल को आप या पर subscribe कर सकते हो so without wasting any time let's get started basically यह setting हमें कहा देखने को मिल जाते है device के setting में notification and status bar के option में आपको यहाँ पर एक option देखने को मिल जाता है इस feature में notification and status bar के option में आपको एक option देखने को मिल जाएंगा तो किस तरीके से आप कुछ third party users करके उसको यूज कर सकते हो but ultimately अगर आपको इप्लिकेशन यूज कर रहे हो तो डेफिनिटल आपकी बैटरी विगरा काफिया तक यहाँ पर आपकी सारी से और भी काफिया सारी कस्टमाजेशन से जिनको आप चैंज कर सकते हो बाट अल्टिमेटल यह प्यापकी सारी परमिशन साब से लेने वाला है और साथ यहाँ पर आपकी बैटरी पर कोई third party application को यूज कर रहे हो तो अगर आपके पास realme की 8 device है तो आप एजीली सेटिंग में जाकर यह चैंज कर सकते हो आपका Icon Packs चैंज कर सकते हो जो आइकॉन से बैटरी की स्टेश के उनको चैंज कर सकते हो अधरवाइस आपको कुछ इस तैप से चैंज कर ना है Google Play Store से कोई भी थरदबार एप्लिकेशन को यूज करके तो यही थी कर दो एंड अल्टिमेटली बस यही सोलुशन है यही ट्रिक है जिसके तुरू आप जो स्टेटेस बारे उनमें चेंजिस कर सकते हूं मिलता हूं मैं आपको अगले उड़े में तब तक के लिए टाटा और बाई बाई